सल्मान रूश्डी, मशूर लेखर सल्मान रूश्डी के उपर हमला हुआ है इस हमले के बाद उनकी स्थिती कैसी है यह हम आपको बताएंगे लेकिन इस समय जो बड़ी खबर चल रही है वो यही कि सल्मान रूश्डी जिन्हें सालों से जान से मारने की धमकी मिल रही थी भारतिय मूल के ब्रिटिश अमेरिकी लेखर सल्मान रूश्डी पर जान लेवा हमला हुआ है सल्मान रूश्डी पर यह हमला अमेरिका के न्यू यूउक में किया गया उस समय सल्मान रुश्दी एक कारिक्रम में शामिल होकर मंद से बोल रहे थे तभी हमलावर सामने से आया उन्हें मुक्य से मारा चाकू से हमला किया घटना के तुरंट बात वहां मौझूद दूसरे लोग मंद से भागते हुए नजर आये पुलिस ने न्यूयोंक में हमलावर को पकड़ लिया है बुकरपुरिसकार विजेता सल्मान रुश्दी साटनिक वर्सस लिखने के बाद विवादों में आये थे भारत समेत कई देशों में सल्मान रुश्दी की एक किताब दान है पेगंबर मुहम्मद के अपमान का आरोब सल्मान रुश्दी पर इसी किताब की वज़े से लगा था यहां तक कि एरान के सरवोच धार्मिक नेता आयातुल्ला कुमैनी के फत्वे का सामना उन्हें करना पड़ा था उन्हीं सल्मान रुश्दी पर यह हमला अब से थोड़ी देर पहले न्यूयोंक में हुआ है सल्मा सल्मान रुश्दी पर यह हमला हुआ उसके बाद कुछ देर तक तस्वीरों में वो सुरक्षा कर्मी और पारमेडिक से घिरे हुए नज़र आये गीता मोहन हमारी समवदता इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ रही है गीता क्या चीजें बता जा पाई है अभी तक क्यूंकि ये तो पता चल गया कि जो हमलावर था वो पुलिस की गिरफ्ट में है लेकिन इसके आगे और क्या जानकारी मिल पाई है जी श्वेता सबसे पहले जो न्यूर्क से प्लीच उन्होंने अभी अभी अपना प्रेस प्लीज जारी किया है जहां पर उन्होंने कहा है कि इस पर जो तफ्पीश और इन्वेस्टिकेशन होने हैं वो शुरू हो चुके हैं और वो चौटोखवा इंस्टिउशन में एक स्टीकिंग इवेंट में थे जहां पर उन्होंना हुआ जो सल्मान रुश्दी को एक मैदी वैक यानी कि एक हेलिकॉप्टर के जरिए नियर किया वो अब नियॉक पुलीस देपार्टमेंट के गिरक्त में हैं तो ये डीटेल्स है जो से नियॉक स्टेट पुलीस के सेट्मेंट के द्वारा जादिकेशन हैं उनके उपर और उनकी जो राइटिंग है जो उनकी जो किताब रही है उसे लेकर वो गुस्सा तो क्या वो राडिकल एंगल हम देख रहे हैं इस हमले में देखे इस श्टा अभी राडिकल एंगल तो नहीं आया है लेकिन ये कोई सप्राइज नहीं होगा क्योंकि सल्मान रश्टी कई सालों से ऐसे इस्लामिक थ्रेट के अंदर जी रहे थे उनके अगेंस पत्वा था जैसे आपने बिलकुल सही कहा थीस मिलियन डॉलर बाउंट कर द भापने बापने में स्रिक doctor pe drinka guy के सांथ घुन अज़ूंते थे नियॉट कर लज़ा को बाढ़न इनके भारत में वह स्कैयरिटी में सपिट्या करेंश होते थे क्योंकि नटेवल इस्लामिक देशों में भारत में भी सटर्मिक वर्स जो किताब है वह बैंद है तो जहां पर भी काफी ज्यादा मुस्रिम पॉपिलेशन है उन सारे देशों में ये सिताब भी बैंड है और उनके जाम को हमेशा खत्रा रहता है लेकिन नियॉयोक में क्या वो सेक्यूरिटी के साथ है या नहीं वो नहीं पता आइडेंटिटी अभी तक विवीब नहीं किया गया है टैकल का हाला की प्रस्वीरे आज़ चुकी है माइनर नहीं मज़र आता लेकिन इंतजार करना होगा कि आइडेंटिटी क्या है और मोतिव क्या था